Welcome back my dear friends. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि MBA के बाद, टॉप MBA के बाद ऐसे कौन से जॉब प्रोफाइल्स होते हैं जिसके बाद आपको WORK LIFE BALANCE मिलता है। तो अभी के बाद मैं जो भी जॉब प्रोफाइल्स की बात करूंगा ये आपको टॉप आईआईएम्स के बाद मिलेगा। तो IIM Ahmedabad, IIM Bangalore, IIM Calcutta, FMS, XLRI, इन सब कॉलेजेस के बाद मिलेगा। IIFT, MDI इनके बाद भी मिलेगा, कोझिकोड के बाद भी मिलेगा, और इसमें WORK LIFE BALANCE बढ़िया होगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको दो तीन प्रिंसिपल्स और दो तीन ऐसी बातें बताऊंगा which every industry veteran will agree on. MBAs तो अग्री करेंगे ही, हर इंडस्ट्री के लोग जिन्हें एक्सपीरियंस है वो अग्री करेंगे। और ये मुझे उन लोगों ने बोला था, तब बोला था लोगों ने जब मैं भी MBA करके निकल रहा था और लोगों से पूछ रहा था यार कि करियर कैसा होता है, जॉब कैसा होता है, लाइफ कैसी होती है, करियर में आगे कैसे जाएं, किसको प्रायोरिटाइज करें। तो दोस्तों, एक मेरे मेंटर ने मुझे एक बात बताई थी कि <clears throat> जब आप जॉब में जाओगे ना MBA करने के बाद, तो एक ट्रायंगल होगा और तीन चीज़ें होंगी। इस तीन में आपको दो मिलेगी तो अपने आप को खुशनसीब समझिए। इस तीन में आपको दो ही मिलेगा 99% ऑफ द केस में। कोई ऐसा 1% ऑफ द केस होगा तब आपको तीनों मिल सकता है, तो वो भी कुछ महीनों के लिए ही मिलेगा। तो एक जॉब में तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है और ये तीन चीज़ें हैं, number one WORK LIFE BALANCE of course, number two पैसा money, and number three job role. Role इन तीन में आपको दो भी मिल रहा है ना, बहुत बढ़िया, तो आपको जॉब ले लेना चाहिए। और जब दो मिलेगा तो तीसरा नहीं मिलेगा। तो अगर आपको रोल अच्छा मिल रहा है, WORK LIFE BALANCE मिल रहा है, तो सैलरी अच्छी नहीं मिलेगी कंपैरेटिवली। अगर आपको सैलरी मिल रहा है, रोल मिल रहा है, तो WORK LIFE BALANCE अच्छा नहीं मिलेगा। अगर आपको सैलरी मिल रहा है, WORK LIFE BALANCE अच्छा मिल रहा है, हो सकता है रोल अच्छा ना मिले, जो थोड़ा कम चांसेस है, पर ऐसा भी होता है। तो दोस्तों, इस डिस्क्लेमर के साथ मैं स्टार्ट करता हूँ। इससे ये भी पता चलता है दोस्तों कि IIM के बाद जब आप जॉब्स करोगे तो आपको WORK LIFE BALANCE कम और ख़राब मिलता है। क्यों? क्योंकि IIM के बाद जनरली जॉब रोल भी बढ़िया मिलता है और सैलरी भी ज़्यादा मिलती है। टॉप IIMs के बाद जनरली रोल अच्छा मिलता है और सैलरी अच्छा मिलता है, तो WORK LIFE BALANCE तो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। तो आपको रोल ही चुनना चाहिए, WORK LIFE BALANCE चुन सकते हो थोड़ा ऊपर नीचे, तो इस वीडियो में आपको थोड़ा हेल्प मिलेगा। पर आप ये बात जान लो कि तीन में दो ही मिलता है तो यू आर लकी, ठीक है। नंबर वन रोल, और बढ़िया रोल और अच्छे पैसे वाला role, one of the few roles जिसमें रोल भी बढ़िया है, सैलरी भी बढ़िया है और WORK LIFE BALANCE भी ठीक ठाक है, ये है general management role. General management roles top IIMs के बाद कौन सी कंपनी से मिलता है? TAS, Tata administrative services, Aditya Birla leadership programme. ये बड़े-बड़े कॉन्ग्लोमरेट्स अपना लीडरशिप प्रोग्राम बनाते हैं। ये इनमें सैलरी अच्छी होती है, रोल भी बढ़िया होता है, WORK LIFE BALANCE भी बढ़िया होता है। WORK LIFE BALANCE क्यों बढ़िया होता है दोस्तों इसमें?
दोस्तों, तीसरा प्रिंसिपल मैं बताता हूँ आपको WORK LIFE BALANCE बढ़िया होने का। कोई भी क्लाइंट फेसिंग रोल नहीं होगा ना तो WORK LIFE BALANCE बढ़िया होगा, और कोई भी स्टार्टअप नहीं होगा तो WORK LIFE BALANCE बढ़िया होगा। मतलब कोई इस्टेब्लिश कंपनी है तो उसमें ना कंपनी इस्टेब्लिश हो चुकी है तो पैसा आ रहा है, मतलब कि अगर आप चीज़ें ख़राब ना करो तो कंपनी बंद नहीं होगी। तो इन, इन कंपनीज में और इन रोल्स में आपका WORK LIFE BALANCE बढ़िया होता है। तो टॉप आई में जो पुरानी कंपनीज आती है ना, टाटा ग्रुप, आदित्य बिरला ग्रुप, ये जनरल मैनेजमेंट रोल्स देती है, रिलायंस। और इन जनरल मैनेजमेंट रोल्स में WORK LIFE BALANCE बढ़िया इसलिए होता है क्योंकि आप एक रोल नहीं करते हो, आप बहुत तरह के रोल करते हो। तो कभी कभार आप, अ, सेल्स करोगे तो मार्केटिंग भी करोगे, इसमें फाइनेंस भी करोगे, HR भी करोगे, सारे रोल्स मिलेंगे इसमें आपको। और WORK LIFE BALANCE बढ़िया होगा। इसमें WORK LIFE BALANCE बढ़िया इसलिए होगा क्योंकि कंपनीज स्टैब्लिश्ड है, टारगेट्स ज़्यादा नहीं होंगे। एक तो आप हर तीन महीने में रोल चेंज करो तो आपको टारगेट कोई क्या ही देगा। इट्स अ लीडरशिप रोल, तो आप लीडरशिप वालों से बात करोगे, लर्निंग अच्छा होगा पर WORK LIFE BALANCE बेटर होगा, कंपेरेटिवली बेटर होगा। सेकंड और थोड़ा स्टीरियोटिपिकल है पर HR रोल्स, HR के मैक्सिमम रोल्स में WORK LIFE BALANCE फाइनेंस और सेल्स और मार्केटिंग से बेटर होता है। क्यों होता है? क्योंकि HR थोड़ा बहुत एक सपोर्ट फंक्शन है। HR का काम टारगेट टारगेट रेवेन्यू रेवेन्यू नहीं है। HR का काम ही है WORK LIFE BALANCE मेंटेन करना। तो अपने में तो वो थोड़ा इंश्योर करेगी कि WORK LIFE BALANCE हो। जो पॉलिसीज लिखा हुआ है वो कहीं इंप्लीमेंट नहीं भी हो पा रहा है गलती से, तो HR तो इंश्योर करेगा ना कि सारी पॉलिसीज मेंटेन, और सारा पॉलिसी मेंटेन होगा तो WORK LIFE BALANCE थोड़ी अच्छी होगी, थोड़ी अच्छी होगी, ठीक है। तो HR का काम ही होता है कि वर्क एनवायरनमेंट को अच्छा करना, कल्चर को अच्छा करना। तो जनरली HR वाले अपना वर्किंग लाइफ और कल्चर तो अच्छा करने का कोशिश करते हैं, और नहीं करते तो करना चाहिए। इस कारण से HR में WORK LIFE BALANCE अच्छा होता है। इसलिए नहीं कि मैं कह रहा हूँ काम नहीं होता, काम होता है, पर एक काम उनका ये भी होता है ना कि कल्चर अच्छा रहे। Culture eat strategy for breakfast, ये HR वाले ही तो अप्लाई करते हैं, तो HR में खुद तो अप्लाई करना ही चाहिए ना, ठीक है। नंबर थ्री और सबसे अच्छा WORK LIFE BALANCE यहीं पे है PSUs। PSU कोई रोल नहीं है, पर PSUs में कोई भी रोल मिलता है WORK LIFE BALANCE बढ़िया होता है। अगर आपको IOCL, HPCL, BPCL, गेल, ये सब कंपनीज आती हैं अच्छे कॉलेजेस, और CTC 12 लाख से ऊपर का ही है सब में, ठीक है। इन हैंड कम होगा, CTC बढ़िया है, ग्रोथ आगे जाके कम है, कोई बात नहीं यार, WORK LIFE BALANCE बढ़िया है, सैलरी भी कम नहीं है ज़्यादा। तो किसी को इनमें रहना है, PSU में काम करना पसंद है, मतलब PSU में क्या चैलेंजिंग वर्क थोड़ा कम होता है, लोगों का एज एवरेज एज थोड़ा ज़्यादा होता है, हो सकता है कि सिटी में पोस्टिंग ना हो, सिटी में भी दूर में सबर्ब्स में पोस्टिंग हो, क्योंकि प्लांट्स होते हैं इनके, तो प्लांट के पास ऑफिसेज होता है। कई कई रोल्स सेल्स और मार्केटिंग के और आईआर के रोल्स गाँव में मिलता है, तो ये सब प्रॉब्लम्स है। पर एक प्रॉब्लम आपको नहीं होगा, वो है WORK LIFE BALANCE का। WORK LIFE BALANCE अच्छा होगा इसमें, इतना टाइम होगा कि आप एक यूट्यूबर बन सकते हो, आप यूपीएससी का एग्जाम दे सकते हो। तो अगर कोई को WORK LIFE BALANCE ही चाहिए ना, तो PSU वालों में ही अप्लाई करे, ठीक है।
Fourth and fifth roles, इनमें generally work life balance better है। आप चेक करोगे तो आपको पता लगेगा, sales and marketing and digital marketing. अब कोई बोलेगा सेल्स एंड मार्केटिंग में बहुत प्रेशर होता है, टारगेट्स होता है। बाबा टारगेट्स होता है, लेकिन सेल्स एंड मार्केटिंग में अगर आप ठीक से काम कर लो ना, आप सेल्स ही कर रहे हो तो सेल तो करना ही पड़ेगा, पर आप सेल कर रहे हो ना तो WORK LIFE BALANCE maintain कर सकते हो, क्योंकि ऑफिस जाना नहीं होता, बातचीत का काम होता है, आपके अंदर एक टीम होती है, तो आपको फ्लेक्सिबिलिटी होगी आप कैसे काम करो। आपको महीने का टारगेट है, अब आप उसको पहले दो हफ्ते में कर लो तो अगले दो हफ्ते चिल करो। टारगेट ज़्यादा भी है तो भी लोगों को पता होगा, मैनेजर को पता होगा टारगेट ज़्यादा है, तो जो टारगेट अचीवेबल है वो आप अपने हिसाब से कर सकते हो। और जनरली एफ एम सी जीज में, टॉप एफ एम सी जीज में, ई कॉमर्स में नहीं, मैंने बोला स्टार्टअप में तो WORK LIFE BALANCE अच्छा नहीं होगा, क्योंकि स्टार्टअप कहीं बंद हो सकता है यार, काम नहीं होगा तो, तो एम्प्लॉइज़ को तो काम करना ही पड़ेगा। पर एफ एम सी जी कंपनीज में WORK LIFE BALANCE A S Ms का ठीक ठाक होता है, वीकेंड्स ऑफ होता है, आठ बजे बाद काम नहीं होता, ठीक है। ट्रैवलिंग होगा, पर ट्रैवलिंग तो काम का ही पार्ट है ना, बाइक में घूमना तो उस काम का ही पार्ट है, तो हो सकता है आपको बारह से पाँच बजे तक बाइक में घूमना पड़े, लेकिन आठ बजे के बाद काम नहीं होगा। ये WORK LIFE BALANCE हुआ। इन्वेस्टमेंट Banking और कंसल्टिंग में ना आठ बजे के बाद भी काम होता है, तो WORK LIFE BALANCE वहाँ गया। क्लाइंट बोला मुझे आज ही पीपीटी चाहिए, तो रात के बारह बजे तक भी आपको काम करना पड़ेगा। जहाँ क्लाइंट फेसिंग हुआ वहाँ WORK LIFE BALANCE नहीं, आईबी और कंसल्टिंग WORK LIFE BALANCE नहीं, एस एन एम में WORK LIFE BALANCE है। Fifth role is digital marketing. Digital marketing नया रोल आया है, पर थोड़ा बहुत WORK LIFE BALANCE होता है। क्यों होता है? क्योंकि Digital Marketing में आप कैंपेन्स लगाते हो, ऑनलाइन मार्केटिंग करते हो, चीज़ें अभी उभर के आ रही है, तो बहुत ज़्यादा वर्क आया भी नहीं है, लोगों को ज़्यादा नॉलेज भी नहीं है कि कैसे रगड़वाएँ, कैसे काम करवाएँ। जनरली जो स्पेशलिस्ट है उन्हें खुद पता है कि काम कैसे करना है। तो जब आपको ज़्यादा पता है आपके मैनेजर से, तो आपको फ्लेक्सिबिलिटी रहेगा भैया। मैं अगर ज़्यादा जानता हूँ अगर अपने मैनेजर से, अगर ऐसा है तो मुझे फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी काम करने में, क्योंकि वो मुझे क्या बताएगा, वो मुझे ज़्यादा काम करने कहाँ बोलेगा। मैं खुद ज़्यादा काम करके दे रहा हूँ उसके एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा, एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा काम करो तो ज़्यादा काम नहीं करवाएगा, एक्सपेक्टेशन से कम काम करो तो मैनेजर ज़्यादा काम करवाएगा। Digital Marketing नया फील्ड है, काम भी ऑनलाइन मार्केटिंग का है, प्लेटफॉर्म्स ही पाँच छः है गिने चुने, यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, वेबसाइट, ठीक है, तो ज़्यादा काम से आप बच सकते हो। ये पांच रोल्स है दोस्तों जहाँ WORK LIFE BALANCE बढ़िया है। रोल आपको जो पसंद है वो करो। इन्वेस्टमेंट Banking कंसल्टिंग पैसा ज़्यादा देती है तो WORK LIFE BALANCE नहीं है। इन सब में WORK LIFE BALANCE है। बहुत लोग बोलते हैं पीएसयू में नौकरी नहीं करना है, नहीं करना है। भाई WORK LIFE BALANCE सबसे बढ़िया वहीं पे है। All the best, stay safe and take care.